अलो स्टुरें स्टंडर्ड एट एग्जांपल 15 कर रहा है तीवी वस बॉट एट प्राइस ऑफ रूपीस 21,000 अप्टर वन यह दा वैल्यू ऑफ टीवी वस देप्रिशेटेटेड वाइफ परसंट डेप्रिशेशन मीन्स डिदक्शन अव वैल्यू दू यूज एज ऑफ द एग्जांपल नंबर 15 पहले करते हैं SI मेथड तो पहले SI मेथड करते हैं SI मेथड जो गीवन है वो पहले लिख देते हैं P 21,000 है P is equal to 21,000 R is equal to 5% decrease 5% decrease N is equal to 1 year है तो N is equal to 1 year therefore SI is equal to आएगा PRN by 100 PRN by 100 तो 21,000 5 and 1 upon 100 तो 00 cut 21,500 जागया होगा value of value at the end of 1 year value of TV at the end of 1 year is equal to minus करेंगे 21,000 minus 1050 and that is equal to कितना मिलेगा हमें 1,9,950 रुपीज मिलेगा तो पहले TV की value 21,000 थी 1 year के बाद इतनी हो जाएगी 1,9,950 उसके बाद हम CI वाली मेथड करते हैं तो अभी CI मेथड compound interest वाली मेथड तो इसमें क्या formula है A is equal to P 1 minus R upon 100 raise to N right, depreciate है value का मोती है इसलिए minus होगा तो P की value 21,000 है 21,000 1 minus 5 by 100 raise to 1 right क्योंकि यह पर क्या क्या दिया है P is equal to the I 21,000 R is equal to the I 5% decrease N is equal to 1 year दिया है therefore A is equal to 21,000 LCM लेंगे तो 100 बन जा 100 minus 5 तो 95 by 100 raise to 1 तो ना लेंखे तो चले 2,0 काट हो जाएंगे तो 21 into 95 होगा तो 1,995 और 1,0 right तो इतना रुपीज 1 year के बाद उसकी price मिलेगी हमें तो TV की price 21,000 थी 1 year के बाद कम हो जाएगी because of use right और 1,995,0 रुपीज होगी okay then try this है तो try this में first करते है हम machinery worth रुपीज 10,500 depreciated by 5% find its value after 1 year depreciate मिलब minus ही करना है हमें तो try this पेज नंबर है 133 तो P दिया है हमें 10,500 r is equal to 10% decrease 5% decrease decrease n is equal to 1 year therefore a is equal to मिलेगा हमें formula P 1-R by 100 raise to n तो 10,500 1-5 by 100 raise to 1 तो 10,500 100 बंजा 100 minus 5 तो 95 by 100 तो 2-0 कट जाएंगे तो क्या मिलेगा हमें 1-9-9-5-0 राइट या अंसर हमें मिलेगा ओके upon 2 तो इसका अंसर हमें क्या मिलेगा 9975 राइट 9975 रुपीज मिलेगा अंसर हमें राइट 9975 पहले 10,500 रुपीज थी अभी 9975 रुपीज आंसर मिला ओके उसके बाद second है find the population of a city after 2 years which is at present 12,00,000 if the rate of increase is 4% तो इसमें second वाला करते हम second में दिया है P is equal to 12,00,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000,000 raise to n तो P है 12,00 1 plus 4 by 100 raise to 2 तो 12,00 तो 100 बंज़ 100 plus 4 104 by 100 into 104 by 100 तो 4,00 cut हो जाएंगे 1,2,3,4 तो answer क्या मिलेगा हमें multiply करेंगे तो 12,97,920 12,00 कितनी हो जाएगी 12,97,920 population हो जाएगा ओके तो इसके बाद exercise 8.3 हम start करेंगे ओके कि झाएब तो 1 whom means चाएगी